दोस्तों, कोई आज की बात तो है नहीं। रामायण महाभारत काल से जब भी कोई पुण्य काम होता था, यज्ञ होता था, तो उसमें विघ्न बाधाएं डालने के लिए राक्षस आ जाते थे। ये उनका रीति रिवाज होता था। वही चीज आप देख लीजिए कि भारत और फ्रांस के बीच में नब्बे हजार करोड़ की डील होने जा रही है। भारत जो है रफाल मरीन लड़ाकू विमान खरीद रहा है, तीन पनडुब्बियां खरीद रहा है। बहुत बड़ा घटनाक्रम है, ऐतिहासिक डील्स होने वाली हैं। लेकिन चूंकि अच्छा काम हो रहा है इसलिए टांग अड़ाना जरूरी है। और टांग किसने अड़ाई है भाई साहब? तन बदन में आग लग जाती है इन लोगों का मुंह देख के। ये कम्युनिस्ट लोग कितने दोगले हैं, कितने पाखंडी हैं कि अभी तक क्या होता था, भारतीय कंपनी है भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड, ये सरकारी क्षेत्र की कंपनी है, ये डिफेंस इक्विपमेंट सप्लाई करती है म्यांमार को। ये चल रहा है, भारत के म्यांमार के साथ रक्षा संबंध है, हम उन्हें मदद करते रहे हैं। म्यांमार में तानाशाही है, सैन्य शासन है, इसके बारे में आपको पता है। तो इन लोगों का क्या कहना है कि अगर फ्रांस ने भारत को हथियार भेजे तो भारत उन हथियारों को बेच देगा म्यांमार को। मतलब ये लोग क्या भारत को बेवकूफ समझते हैं जो भारत रफाल और स्कॉर्पियन सबमरीन म्यांमार को बेचेगा? और क्या म्यांमार के पास क्षमता है, क्या उनके पास नब्बे हजार करोड़ रुपया है जो वो ये सब डिफेंस इक्विपमेंट भारत से खरीदेंगे? ये जो लॉजिक की बात है ये उन्हें समझ में नहीं आती, उन्हें सिर्फ व्यवधान डालना है। तो उन्होंने क्या किया, मैक्रोन साहब को लंबा चौड़ा लेटर लिखा है। क्या बोले हैं कि आप ये डिफेंस डील्स कैंसिल कर दीजिए और यदि हथियार बेच रहे हैं तो भारत से Modi साहब से लिखवा लीजिए, Modi साहब को बाध्य कीजिए कि भारत और म्यांमार के बीच में जो डिफेंस कोलैबोरेशन है, डिफेंस कारोबार है, वो बंद हो जाए। इसके लिए वो मैक्रोन साहब पर दबाव बना रहे हैं। देखिए साहब, ये लोग चिल्लाते रहते हैं, कोई नई बात तो है नहीं, Modi साहब को इनसे निपटना आता है। लेकिन दोस्तों, जबकि ये लोग भारतीय काम में अड़चन पैदा कर रहे हैं, तब आप देख लीजिए इनका असली रूप। चीन आपको पता है म्यांमार को सपोर्ट करता है, तो चीन डायरेक्ट हथियार सप्लाई नहीं करता, वो Pakistan से होते हुए हथियार सप्लाई करता है म्यांमार को। Pakistan जो कि रोहिंग्या शरणार्थियों के बचाव में दिन रात बोलता है, भारत ने रोहिंग्या शरणार्थियों को शरण देना चाहिए, इसकी मांग करता है, वही Pakistan हथियार सप्लाई करता है चाइनीज म्यांमार को। रोहिंग्या के ऊपर जो आपत्ति गिर रही है, जो आज वो दर दर की ठोकरें खा रहे हैं, उसका जिम्मेदार और कोई नहीं, Pakistan है। लेकिन इसके बावजूद जिन कम्युनिस्ट लोगों ने, जिन एक्टिविस्ट लोगों ने मैक्रोन साहब को लेटर लिखा, उन्होंने आज तक कभी Pakistan और चीन के खिलाफ मुंह तक नहीं खोला है भाई साहब। ये इनका पाखंड है और ये दर्शाता है कि ये लोग वास्तव में चीन से फंडेड हैं।
चीन पैसा खिला रहा है इसलिए चीन के खिलाफ नहीं बोलते, लेकिन यदि भारत और फ्रांस की डील हो गई तो चीन का नुकसान होगा, चीन कमजोर हो जाएगा। तो चीन कमजोर कैसे हो, ये तो ये स्वीकार नहीं कर सकते, इसलिए फ्रांस पे दबाव डाल रहे हैं, Modi जी की यात्रा में खटास डालने का प्रयास कर रहे हैं। तो दोस्तों आपको क्या लगता है, ये जो एक्टिविस्ट लोगों ने प्रयास किया है उसके बाद भारत और फ्रांस की डील्स कैंसिल हो जाएंगी अथवा नहीं? आप अपने विचार इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख के जरूर बताइएगा। अब दोस्तों ध्यान दीजिए, अगर आप Share Market में एंट्री कर रहे हैं तो सफलता प्राप्त करने के लिए आप ज्वाइन कर लीजिए Atmanirbhar investor futures and option course. Joining link आपको इसी वीडियो के इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, क्लिक करके अभी के अभी ज्वाइन कर लीजिएगा।